students now we are going to do the exploratory factor analysis on SPSS software तो आईए देखते हैं कि हम यह analysis जो है कैसे करते है SPSS में students यह मेरे पास एक data set open है इसमें मैं एक scale है उसको देखना चाहरा हूं कि उसका जो है factors उसमें कितने है तो यह जैसे मैंने बताया था factor analysis is the tool of dimension reduction तो analyze में जाएंगे dimension reduction में जाएंगे और factor में हम चले जाएंगे factor में यहाँ पे हमने यह जो items है seven items है इस scale की peer of coronavirus की तो वो seven मैंने यहाँ पे select कर ली है descriptive में जाएंगे initial solution देखेंगे के मोन बाटले test of superiority देखेंगे continue करेंगे इसको extraction में हम principle component analysis देखेंगे वैसे तो यहाँ पे maximum likelihood भी है principle access factoring भी है पर अभी हम जो है principle component जिसमें यह क्या करता है कि एक जो है देखेंगे screen plot भी देखेंगे eigen values factor analysis के लिए one ही होती है इसको continue करेंगे rotation वैसे single factor structures में नहीं देखी जाती क्योंकि rotation वहाँ पे हम करते हैं जहाँ पे ज्यादा आपके factors हों तो यहाँ पे यह scale seven items का यह जो है वो एक single factor structure ही है तो हम इसमें rotation नहीं देख रहे हैं और options में हम यह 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 assume करेंगे यह एक ही structure factor structure है ओके करेंगे अब आप जब output में जाएंगे तो यह इसकी value जो है मारे पास आई है point eight six seven one तो यह point eight से बड़ी है और significant है तो इसका मतलब यह है कि यह आपका जो sampling education का test है वो significant होने का मतलब यह है कि this sample is suitable for the factor analysis यहाँ पे आपके पास है initially हमने यह assume किया था यह सारे one one है मगर extract किये तो यह इनके आपके coefficients आ गए है यह actually बीटा जी होते है point five zero two point five zero point six zero point six three तो इस में से हमें यह पता चलता है कि जो सबसे ज्यादा strong है item वो कौन सी है जिसका सबसे ज्यादा बीटा ज्यादा point six seven है और फिर यह point six zero तो यह जितनी ज्यादा इनकी value हाई होगी यादि अगर इनकी value जो है वो point seven या point eight या point nine के पास होगी उतनी ज्यादा इस से फिर क्या होता है आपकी construct validity बढ़ जाती है यादि आपका scale और ज्यादा strong होता है तो इसलिए यह अगर इनकी values कम आ रही है point five से अगर कम आती है तो वो फिर आ जो है आपकी scale की validity को खराब करता है जो उसकी internal reliability और internal validity है उसको खराब करता प्रेडिक्टिव validity को भी खराब करता है आइगन value हमारे पास जो component one ही आप एमर जो के आया और किसी और की one से उपर नहीं आई value तो यह three point nine nine eight almost four है और यह केला जो है seven items के जो है वो fifty seven percent जो है various explain कर रहा है यानि यह एक अच्छा वेरियस यानि यह फॉर्टी भी होता तो यह acceptable था पर यह fifty seven percent है तो यह जो है यह जो है आपका जो जो त्रेटिकल काउंसेप्ट है उसका एम्पेरिकल डेटा फिफ्टी सैवन परसेंट वेरियस एक्स्प्लेंड करा जो काफी अच्छा है स्क्रीप लॉट जब दो से ज्यादा फैक्टर हो तो बड़ा अच्छा एक तरीका है कि भी स्क्रीप लॉट से हमें पता चल जाता है कि आपके कितने फैक्टर है यहां पर देखें कि फैक्टर वन के बाद बहुत जदा टिल्ट है और फिर एक स्ट्रेट लाइन और यहां पर ही हमें यही नज़र आ रहा है कि यह एक ही फैक्टर है क्योंकि उसके बाद लाइन सीदी हो रही है क्वानेट मैट्रेक्स में हम यह देखते हैं कि यह जो आपके कंपोंट है यह उनकी वैल्यूज आ गई आ जो है कि आपके एक्सपेक्टेड कंपोंट है यह सारी हैं पहले हमने एक्स्ट्राक्टेड देखें और फिर इंगन वैल्यू की बेस्ट में जब देखें तो यह कंपोनेट मैट्रेक्स में यह उनके मीटाज होंगे हैं तो यह एक सिंगल فیکٹर सिलूशन बताया मैंने आपको एक्स्ट्राइडियू फैक्क्र ऑनलिस्शज में अब मैं आपको एक और जो है दिखाता हूं जिसमें हम हम जैब मुल्टी फैक्टर स्लूशन देखते हैं जब आपकी बहुत ज्यादा एक स्केल में आइटम्स हो और उसमें फिर आपके जो है ज्यादा फैक्टर्स हो अब यह थिरेटिकली हमने कुछ आइटम्स बनाएं और हमने यह कहा कि वह फाइव फैक्टर्स हैं उसमें जैसे आपको यह नजर आ रहा है कि 5.1, 5.2, 5.3, 5.4 की कुछ आइटम्स है, 5.3 की आइटम्स है, 5.2 की आइटम्स है और 5.1 की आइटम्स है यह एक्चली जो हम डेटा सेट इस्तमाल कर रहे हैं इस कोर्श के लिए मोटिवेशन तो यूज सोशल मीडिया यह वही डेटा सेट है तो यह वही मोटिवेशन तो यूज सोशल मीडिया ही है तो यहाँ पर हम यह देख रहे हैं कि इनकी फैक्टर लोडिंग्स क्या आती है तो डिस्क्रिप्टिव में जाएंगे हम इनीशियल स्टू सिलीशन और क्यमों बाटलेस टेस्ट ऑफ स्पेरिसिटी और सांप्लिंग एड़ है फैक्टर्स तो हम इसमें रोटेशन भी रण करेंगे वैरी मैक्स रोटेशन हम इसमें लेंगे पॉप्शन इसमें हम कहते हैं कि हमें जो फेक्टोर्स हैं उस और को पाइब कोफिशंट्स क्यूंकि इसमें आ है हम इसमें जो है आव उननको लआदा-लआदा देखना चाहरे है और जो सब्रसकर ने चाहरे जित करंे हैं क्युब फाइंट फ्रेट्स घ्र है need देखते हैं इसका आउटपोट वियू पॉइट एट सिक्स थी है जी आज है और सब्पल एड्विकेट है यहाँ पर हमें यह नजर आया कि हमने तो वैसे एजियूम किया था कि पाँच फैक्टर आएंगे तो यहाँ पर वाकई पाँच फैक्टर आए और सब यानि पाँच ह कर रहा है और यह पांच हो मिलके कुमिलिटिवली 57% एक्स्प्लेइन कर रहे हैं सक्रीप लॉट देखें तो यहाँ पे हमें यह नजर आ रहा है कि फाइफ के बाद थोड़ी सी फाइफ और शिक्स के बाद थोड़ी सी लाइन सीधी हो गई है यदि यह फाइफ और शिक्स क की वह सीधी हो रही है तो इसके बाद हम यह अन्लोटेटिड मैथिड पर आते हैं तो यहां पर हमें नजर आता है कि फाइफ पर उसने लोडिंग्स दी हुए है कि कौन सी किस पर जैसे यह आइटम जो है वन पर पॉजिटिवली लोड हो रही है और थ्री पर डेगिटिवल लोड हो रही है इसी तरह यह एक आइटम जो है वन पर पॉजिवली लोड हो रही है त्री पर डेगिटिवली लोड हो रही है और इसी तरह एक यह आइटम है यहोंगे दुनों पर लोड हो रही है जब हमने इसको रूटेट करके दुबारा फैक्टर इलैलेसिज रन किया structure बनके आ गया है जैसे यह देखें हैं हमारे पास जो first factor है इसमें क्या item है I use Facebook to record what I do in life I use Facebook to record what I have learned I use Facebook to record where I have been I use Facebook to watch and share songs I use Facebook to maintain remain updated about fashion style तो यह थोड़ा सा एक motivation जो हमारी मुझे लगता है self expression की है यह सारी उसकी items है और यहां पर देखें I use Facebook to access and share information about jobs I use Facebook to access and share information on social issues to access and share political information to access and share economic information to access and share religious information to access and share sports information यह सारी जो है यह एक factor पर load हुए यह seeking and sharing information हमारा दूसरा factor है तीसरा अगर हम देखें I always allow strangers to add me as a friend I always add friends of friends I can find people sharing the same interest with me और allows me to make a lot of new friends तो यह making new friends जो है यह वो फोस motivation है I use Facebook to read and post jokes to watch and share funny videos use Facebook to play games यह वो जो इंटर्टेइन्मेंट की items थी वो ऐसा collectively एक factor पर जो है वो लोड़ हुए help me to find old friends most of my friends in Facebook are known in the real world to communicate with by existing यह existing social type तो देखें factor analysis की यह beauty है यह इसने जो एक तरह की items थी वो एक जो है factor में upload कर दी है और इससे आपको पता चल गया है कि आपकी motivations पाँच तरह की है और यह सारी जो एक तरह की है वो एक factor पर load हो गई है तो जो सबसे strong factor है जिसकी भी आईगन वैल्यू सिक्स थी वो self expression है यानि हम इससे यह कह सकते हैं कि social media लोग use करते हैं self express करने के लिए और फिर information को जो है ढूडने के लिए लोग देखते हैं कि उस पे क्या क्या information आ रही है फिर तीसरा जो है वो strangers को जो है add करने के लिए कि उनको friends बनाने के लिए फिर entertainment के लिए और फिर existing friends के साथ communicate करने के लिए यानि लोग जो है ज्यादा तर इस्तमाल social media का इससे हमें पता चलता है कि लोग करते है self expression के लिए अपने day to day life जो चीज़े हैं उनके साथ जो वो कर रहे होते हैं वो उसको ज्यादा शेयर करते हैं social media के उपर और theory भी यही कहती है तो यह इस तरह से हमें एक scale को जो है validate कर लेते है exploratory factor analysis में अब अगर अगर मैं दुबारा इसको किसी और study में use करूँ तो फिर अब मैं वहाँ पे इन ही theoretical assumptions के साथ जाओंगा और वो जब analysis करूँगा तो वो confirmatory factor analysis होगा और confirmatory factor analysis में हम जो है error terms को भी जो है वो control कर सकते हैं मगर उसके लिए वो दूसरा software होता है इसकी extension है तो वो हम देखेंगे कि अगर हमारे लिए possible हुआ तो वो भी हम इस course में करके देखेंगे